कि हैंता है ये मेरा पहला वीडियो है और मैं अभी अपने गाउं आया हुआ हूँ हुआ है अभी छटपे हूं। बाकि आप पीछे का वीउ देख शकते हैं, ये छटपे हूँ हूँ, मैं ये ये मेरा देख रही मैं है, नीचे हमारी गाड़ी लगी हुली है। अशा कि आप देख रहे हैं, गाउं में एक अलग ही सुकून है, गाउं का एक अलग मज़ा है, अब मैं जा रहा हूं अपने खेत देखने के लिए, बहुत दिनों से मैं ने गया हुआ हूँ, अभी जाओंगा देखता हूँ, धान कितना बड़ा हुआ है, बाकी चलते हैं खे सूट करते हैं, तो हम छट से नीचे उतर चुके हैं, और अभी चलते हैं, खेत चलते हैं, देखते हैं, और बाकी आप देख लिए, ये हमारा घर है, अब बैस, गाउं में रहने के बाद ये सब रखना पड़ता है, बहुत सारी चीजे होती है, और ये हम केट खोल रहा है, और मैं पैदाल निकल चुका हूँ, अपने खेत की और, और ये रास्ता है, जो कि पहले दूल मिट्टी से भरा हुआ होता था, अभी पिचिंग हो चुका है, ये रोड, अभी हमें एक किलो मेटर और चलना है, एक किलो मीटर लगवा का और चलेंगे, तब आएगा हमारा खेत, देखते हैं, फिर से हम लोग सरक पर आचुके हैं, मैंने सोचा था कि पूरी रोड बन चुकी होगी, लेकिन नहीं, ये फिर से वही हल है, हमें जाना है, वो जो एक पेड़ दिख रहा है, वहाला, वहां जाना है, वहीं पर है हमारा खेत, कितना शुकून मिलता है, देखिए, चार और हर्याली ही, हर्याली, कितना मज़ा आता है, फाइनली हम पहुंच गया है, इस पेड़ की मैं बात कर रहा था, यहां से हमारा खेत शुरू होता है, और यह हमारा खेत है, और यहां से हमारा खेत शुरू होता है, और देख रहे हैं, धान, इस पर बारिस बहुत कम हुई है, जिसके करन धान, उस हिसाब से पैदावाद में नहीं देख पा रहे हैं, बारिस होती है, तो दान अच्छा होता है, तिकने इस बार बारिस बहुत कम हुई है, हर साल के मुकाबले, यह खेत हमारा यह लोगों ने इदर से रास्ता बना रखके रखा है, यह पहला खेत हमारा समाप्त हुआ यहां तक, यह यहां से यह खेत हमारा है, बांकि यह बीच में एक आगिया है, छोटा सा खेत है, दुस्रे का है, और, पिर से यहां से अपना खेत स्टार्ट हो जाता है, इस जगह से, यह पूरा अपना है, बांकि वीडियो में तुम्हें डेटिल में नहीं बता सकता कि, क्योंकि हर जगह हर याली ही हर याली दिख रही है, और चार तरफ धान ही धान है, तो खेत को दिखाना समझ में नहीं आ रहा है, मैं कैसे दिखा हूँ, यह एक होता है, आर जिसको बोलते हैं हम लोग, यहां तक खेत था वो दूसरा, जो कि वो भी अपना ही था, बागी यह बीच में दूसरे का खेत है, और फिर से इसके बाद तीसरा खेत आता है, हमारा, बहुत समल के चलना पड़ता है, आर पे चलने पे बहुत परिशानी होती है, यह भी खेत अपना है, यह बीच में, फिर यह अपना, हम लोग देखिए कहां आ चुके हैं, वो जो पेर है, यह जो पेर है, वहाँ से स्टार्ट होता है हमारा खेत, वहाँ से पहला खेत अपना हुआ, फिर दूसरे का आया बीच में, फिर तीसरा खेत अपना हुआ, फिर दूसरे का आया, फिर चौथा अपना, फिर इसके बाद खतम होता है, तो फिर अपना ही खेत है, दो खेत और है, फिर उसके बाद एक नहर आता है, उसके बाद भी नह इस वार बहुत धान में बहुत ज्यादा देख रहा है गास है बहुत ज्यादा दान में घास है बारिश तो हुई नहीं ग्रोथ भी कम है और चारो तरफ का व्यू देखिए चारो तरफ धान ही धान धान ही धान अधर आज नहीं जाएंगे बहुत दूर है उदर इस वीडियो में दिख रहा होगा कुछ बहुत दूर है वो खेत इसे रिटर्ण होते हैं अपन फिर से चलते हैं उस पेड़ के निकट और वहां थोड़ी देर रोकेंगे देखेंगे उसके बाद फिर वापस दूसरे खेत में जाएंगे जो की दूसरे तरफ है यह हवारा खेत घर से पस्चिम की और था और दूसरा जो और सारा खेत है वो घर से उत्तर की और हैं उधर कल चलेंगे आज यही तक का है पहले वहां चलते हैं वहां रुकते हैं थोड़ी देर उसके बाद फिर चलेंगे घर की और मैंने बोला था आपको मैं खेत दिखाऊंगा जैसा कि आप देख रहे हैं चारों और खेत ही खेत धान धान ही धान चारों तरफ पादल चलने का आदत नहीं है फिर भी चल रहा हूं निकल चुक है आप घर की और तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं दूसरे वीडियो में तक लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू